ये संसार जिस तरह से चल रहा है उस तरह से नहीं चल सकता। अगर अब भी आप लोग नहीं जगे, one lakh forty four thousand the army of God, the team of God, तो फिर आप कभी भी नहीं जग सकते। राधे राधे, जय श्री कृष्ण। आज जो इस संसार की अवस्था है, आज जो सारे देशों की अवस्था है, और आज जो कुछ भी हो रहा है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। अब ऐसे में हम ये सोचते हैं कि कोई आए और कुछ कर दे, लेकिन क्या पता आप जिसका वेट कर रहे हैं वो स्वयं आप ही हो। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि इस पूरी धरा पर ऐसे one lakh forty four thousand souls available हैं जो कि टीम है ईश्वर की, और आप भी उनमें से एक हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि अगर ये जो वीडियो है आपको अंदर से जगा देता है, जागृत कर देता है, तो विश्वास कीजिए कि आप भी उनमें से एक हैं। ईश्वर ने इस धरा को रचा, मदर नेचर, मदर अर्थ। अब मुझे ये बताइए, एक मां अपने बच्चों से क्या चाहती होगी, क्या एक्सेप्ट करती होगी, एक्सपेक्ट करती होगी? नेचुरल है, वो ये चाहती होगी कि जिस तरह से उसने इस धरा को, इस घर को बनाया है, वो उसको मेंटेन करके रखे, उसको वेल बैलेंस करके रखे। लेकिन जब पूरा घर ही गंदा हो जाएगा तो कोई ना कोई तो चाहिए जो उस घर को साफ कर सके। 800 करोड़ से ज्यादा इस पूरी संसार की पॉपुलेशन है, और उस 800 करोड़ में 1,44,000 की गिनती क्या है? कुछ भी नहीं है। लेकिन जब 1,44,000 को यह पता चल जाएगा या चल गया होगा या चल रहा होगा कि वो इस धरा के होके भी कहीं और से आए हैं और एक उद्देश्य के लिए आए हैं, एक पर्पस के लिए आए हैं, और ईश्वर उन्हें बार-बार संकेत देता है उनको जागृत करने के लिए कि अगर तुम्हारा जीवन औरों के जैसे नहीं चल रहा है तो इसका सिंपल सा अर्थ है कि तुम्हारे जीवन का जो लक्ष्य है वो कुछ और है और मैंने तुम्हें चुना है।
जब तक आप इस बात को समझेंगे नहीं, जानेंगे नहीं कि आप भी इस प्रोसेस का एक पार्ट हैं, जिस प्रोसेस के थ्रू ये समय आगे बढ़ रहा है। क्योंकि आज चाहे मैं भारत की बात कह दूं या मैं विश्व की बात कह दूं, आपको बताने की जरूरत नहीं है मुझे कि क्या घटित हो रहा है। क्या हम ये सब देख सकते हैं? क्या हम ये देख सकते हैं? नहीं देख सकते। लेकिन हम ये चाहते हैं कि कहीं तो कुछ हो, रोशनी की किरण जगे और कुछ अच्छा हो और ये जो चल रहा है उसका अंत हो। लेकिन मैं आप सबको यही कहना चाहता हूं, चाहे आप अपने आप को ट्विन फ्लेम समझे, चाहे आप अपने आप को स्टार सीड समझें या चूजन वन समझें, नाम कुछ भी अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन अगर आप इनमें से अपने आप को एक समझते हैं तो आपका जो लक्ष्य है वो बहुत बड़ा है और उस लक्ष्य पर ही चलना पड़ेगा आपको। अगर आप ये सोचते हैं कि जैसे सब जी रहे हैं और मैं भी वैसे ही जीऊं, तो फिर समझ लीजिए कि आप उस टीम का पार्ट नहीं है। लेकिन अगर आपको अंदर से ये लगता है, आपका अंतर्मन ये व्यक्त करता है कि नहीं अब जागो, it's a wake up call for you, अगर अब नहीं जागोगे तो कब जागोगे? क्या तुम अपने उद्देश्य को भूल चुके हो? क्या तुम ये भूल चुके हो कि तुम यहां पर किस लिए आए हो? ईश्वर ने तुम्हें क्यों भेजा है? और ये जो माँ है, ये जो धरा है, वो तुमसे क्या एक्सपेक्ट करती है? कम से कम माँ अपने बच्चों से जो उसको दिल से प्रेम करते हैं, ये तो चाहती होगी ना कि जो और कर रहे हैं वो स्वयं वो ना करें, और बल्कि वो कुछ ऐसा करें जो और नहीं कर रहे हैं। अब आप ये सोचेंगे, अरे भाई हम कर क्या सकते हैं? इच्छा शक्ति में बहुत बड़ी बात होती है। जब आप ये इच्छा अपने अंदर जागृत करेंगे, अपने आप को इस इच्छा के साथ जागृत करेंगे, तो फिर ये जो यूनिवर्स है आपके लिए नए रास्ते खोलता है, नए दरवाजे खोलता है और आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अग्रसर कराता है। अगर आप एक लाख चौवालीस हजार में से हैं, द टीम ऑफ गॉड, तो मेरी इस बात को याद रखिए कि अब सोने का समय नहीं है, अब जागने का समय है। मैं बहुत विचलित हो हुआ अपने पास्ट में, जब जो इवेंट्स होते थे इस विश्व में, भारत में, तो मेरे आंखों से आंसू गिरते थे। मैं सोचता था कि मैं क्या कर सकता हूं, फिर मुझे एहसास हुआ कि कम से कम कुछ तो ऐसा करो जो कोई दूसरा नहीं कर रहा है। अगर तुम्हें अंतर से महसूस होता है कि तुम इस धरा के संतान हो तो कुछ ऐसा कार्य करो जिस कार्य में तुम्हें एक परिवार मिले और वो जो परिवार है कुछ ऐसा कार्य करे जो आज तक किसी ने नहीं किया है। मैं क्यों आपको अपनी फैमिली मानता हूं? मैं क्यों आपके लिए ये वीडियोस बनाता हूं? क्या कभी भी आपने सोचा कि ये जो प्रेम है वो किस लिए है? अरे हम सब का उद्देश्य है, जब मेरा है तो क्या आपका नहीं है? तो क्यों नहीं आप स्वयं अपने आप को उस उद्देश्य के लिए चुने और ईश्वर से कहें कि और कोई हो या नहीं हो, मैं ये इच्छा रखता हूं या रखती हूं कि मैं आपके टीम का हिस्सा बनूं। क्या पता मैं यहां आने के बाद भूल गया हूं या भूल गई हूं, लेकिन आप मुझे फिर से जागृत करें। It's time to wake up, it's time to wake up. किसी और का इंतजार ना करें, बल्कि वो पहल स्वयं करें, अपने आप को चुनें और ईश्वर से कहें कि yes, I am there for you, I am there for you, I am there for you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।